अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शहबाज़ नसीर है और मैं G R S real estates and builders के प्लेटफार्म से हाजिर हूँ। आज हमारा टॉपिक है precinct 15A। Precinct 15A में 125 गज़ के प्लॉट लोकेटेड हैं और गेट से इसका डिस्टेंस अप्रॉक्सीमेटली कोई आठ मिनट की ड्राइव है, यानी कि सिक्स पॉइंट थ्री के एम इसका डिस्टेंस गेट से पड़ता है। इस प्रीसिंक्ट की खसूसियात ये हैं कि ये बेसिकली मेन jinnah avenue पे लोकेटेड है, यानी कि precinct 15, 15A और इसके साथ ही 15B। तो आज हम 15A की बात करते हैं। 15A में तकरीबन कोई thirty seven hundred, thirty seven hundred plot हैं, यानी कि तीन हज़ार सात सौ के करीब। और इसमें प्लॉट का जो साइज़ है वो पच्चीस बाई पैंतालीस है और अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे इस वक्त बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट का काम जारी है। और यहाँ पे इस वक्त स्ट्रीट का जो साइज़, अगर हम इसके स्ट्रीट व्यू की बात कर लेते हैं तो तकरीबन चालीस फीट की स्ट्रीट है और तकरीबन साठ से अस्सी फीट का जो है वो इसका रोड है। एक अच्छे इन्वेस्टर के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो लोग जो एक छोटा प्लॉट इंटरेस्टेड हैं एक सौ पच्चीस गज़ के प्लॉट में, उनकी ख्वाहिश ये होती है कि वो अच्छी लोकेशन पे हो। जस्ट लाइक हर बंदे की ख्वाहिश है कि वो jinnah avenue के करीब हो और डेवलप, डेवलप्ड एरिया हो, जहाँ पे वो अगर आज इन्वेस्टमेंट करता है तो आने वाले तकरीबन छः माह से एक साल तक उसे अच्छा प्रॉफिट टेकिंग कर सके। तो इसके लिए पंद्रह ए बेस्ट इन्वेस्टमेंट है। यहाँ पे मेंटेनेंस चार्जेस जो हैं वो तकरीबन ट्वेंटी सेवन हंड्रेड हैं। और जोग्राफिक तौर पे अगर हम बात कर ली जाए तो precinct 15 एक प्राइम लोकेशन पे लोकेटेड है। जैसे ही आप मेन jinnah avenue पे, jinnah avenue से एंट्रेंस के बाद आप देखते हैं राइट साइड पे precinct 14, 14 के साथ precinct 15 और 15 के साथ जो है वो precinct 15A है। इस प्रीसिंक्ट की खूबी ये है कि यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको जो है फिर ali block भी वॉकिंग डिस्टेंस पे है, इसके साथ ही लंदन ब्रिज आ जाता है और लंदन ब्रिज के साथ ही precinct 27 लोकेटेड है। 27 के साथ ही precinct 28 और 28 में डांसिंग फाउंटेन भी है। precinct 15 है उन लोगों के लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट है जो कि एक चीपेस्ट प्राइस में अच्छा प्लॉट देखना चाह रहे हैं। यानी कि यहाँ पे अगर हम इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं तो लास्ट ईयर तकरीबन इसकी जो प्राइस थी वो तकरीबन सिक्सटी, सिक्सटी फाइव लाख से तकरीबन सेवेंटी तक यहाँ पे रेट था। बट इस वक्त, इस वक्त मार्केट की सिचुएशन की वजह से आपको एक, अ, नॉर्मल प्लॉट तकरीबन थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी फाइव, फिफ्टी तक आपको एक अच्छा प्लॉट मिल जाता है। और अगर हम बिल्टअप घर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे तकरीबन कोई एक तीस से एक चालीस तक, एक करोड़ तीस लाख से लेकर एक करोड़ चालीस लाख के करीब यहाँ पे बिल्टअप बना बनाया घर विद की के साथ मिल जाता है। इसी तरह अगर हम विला स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं तो तकरीबन villa structure ninety, ninety five lakh से स्टार्टिंग प्राइस है, वो भी आप ख़रीद सकते हैं। यानी कि विला स्ट्रक्चर का ख़रीदने का फ़ायदा ये होता है कि स्ट्रक्चर जो है वो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसे फिर फिनिशिंग करवा सकते हैं। तो वो लोग जो कि bahria town में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और उनकी ख्वाहिश है कि बड़ी मस्जिद के करीब, ग्रैंड जामा मस्जिद के करीब और थीम पार्क के करीब अगर वो इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो पंद्रह ए मेरी बेस्ट रिकमेंडेशन है कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि आने वाले सिक्स मंथ से वन ईयर तक आपको इसका रेट ऑफ रिटर्न अच्छा मिलता है।
और अगर आप यहाँ पे लेकर इस पर घर भी बनाना चाहें तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो कि एक लिमिटेड अमाउंट में, क्योंकि ali block के रेट और एज़ कम्पेयर टू 15A के रेट इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। ali block में इस वक्त तकरीबन आपको फिफ्टी फिफ्टी फाइव था लाख जो है वो स्टार्टिंग प्राइस है, जबकि एज़ कम्पेयर टू अगर आप रोड क्रॉस करके 15A में लेते हैं तो वहाँ पे आपको थर्टी फाइव तक, फोर्टी तक आपको अच्छा प्लॉट मिल जाता है। तो मेरे वो सामीन, वो वो नाजरीन जो इंटरेस्टेड हैं इस चीज़ में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, ख़ास तौर पे हमारे ओवरसीज़ भाई जो कि बाहर बैठकर जिनकी ख्वाहिश होती है कि bahria town में कोई अपना घर हो, तो उनके लिए सबसे छोटा साइज़ जो प्लॉट का bahria town में है बहरिया ग्रीन के बाद, क्योंकि बहरिया ग्रीन 75 Square Yard का है, उसके बाद 125 गज़ का जो प्लॉट है उसमें 15A भी शामिल है। तो 15A में बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि it's best time for investment कि आप एक अच्छा सा प्लॉट, अच्छे से प्लॉट से मुराद लोकेशन वाला प्लॉट, यानी कि कुछ जनरल प्लॉट होते हैं, कुछ प्लॉट लोकेशन के होते हैं। लोकेशन में आपको कॉर्नर का प्लॉट आ गया, कॉर्नर के प्लॉट की एक खसूसियात होती है कि उसमें 125 गज़ से ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा लैंड मिल जाती है। यानी कि वो लोग जो कि 125 गज़ का प्लॉट तो ख़रीदते हैं, लेकिन साथ कोई 100 गज़ या 125 गज़ की जगह उन्हें साथ पेड़ के साथ मिल जाती है, तो इससे उनका घर जो है वो अच्छा डेकोरेट हो जाता है, अच्छा बन जाता है। और इसी तरह फेसिंग पार्क की लोकेशन ऑप्शन अवेलेबल होती है कि आपके घर के सामने एक पार्क हो, उसकी अलग अलग वर्थ होती है। तो वो लोग जो अच्छी लोकेशन ख़रीदना चाहते हैं, अच्छी लोकेशन पे प्लॉट लेना चाहते हैं, उनके लिए मैं 15 रिकमेंड करूंगा कि 15A में कॉर्नर या फेसिंग पार्क के जो प्लॉट हैं उनमें इंटरेस्ट लें। उसका फ़ायदा ये होगा कि इन फ्यूचर जब आप अपना घर बनाएंगे तो घर बनाने में आपकी इन्वेस्टमेंट होती है और डेफिनेटली एक अच्छा घर जो है वो रोज़ रोज़ तो नहीं बनता, तो उसके लिए एक अच्छा फ़ैसला करना ज़रूरी है। तो मैं रिकमेंड करूंगा उन लोगों के लिए जो 125 गज़ का प्लॉट या 125 गज़ का विला ख़रीदने में इंटरेस्टेड हैं, वो 15A में ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें। मज़ीद तफसीलात के लिए नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता कीजिए। Thank you.